आज सुबह लगभग साढ़े सात आठ बजे के आसपास मेरे पास एक माटी डगामो सर के चैनल से नोटिफिकेशन आता है और उसमें लिखा होता है live mister Ash Mufareh sir. और जब मैंने उनके चैनल पर जाके देखा तो जो यूट्यूब के अंदर जो लाइव का सेक्शन होता है उसमें उनकी वीडियो ऑलरेडी लाइव चल रही थी और वहाँ पे लिखा हुआ था लाइव। लेकिन उनकी पूरी वीडियो को देखने के बाद पता चला कि आज एश मुफारे सर लाइव नहीं आए थे। कुछ लोगों ने मुझे कमेंट भी किया था कि sir Ash Mufareh sir live आए हुए हैं, तो मैंने देखा कि क्रिस जॉनसन सर के चैनल से और माटी डगामो सर के चैनल से मेरे पास नोटिफिकेशन आया। तो वहाँ पे देखा कि ये पुरानी वीडियो थी जो कि लाइव सेक्शन के अंदर जो है डाली गई थी और वहाँ पर लाइव आकर के उन्होंने जो है हम सब लोगों को बता रहे हैं, इस तरीके से वहाँ पर नोटिफिकेशन आ गया। तो यहाँ पे जो भी हो, लेकिन एश मुफारे सर की वीडियो हमारे लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहती हैं और उन्होंने 2018 से लेकर के और अब तक की जो भी जर्नी रही है और उस जर्नी के बारे में जो है उन्होंने बहुत कुछ बताया। 2018 से लेकर के 2020 तक की जो जर्नी रही है, मैंने उस वीडियो को पूरा सुना और बहुत सारे लोगों ने फिर ये भी कहा कि सर उसको आप हिंदी में जो है थोड़ा सा बताएंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा। तो मैंने उसको हिंदी में कन्वर्ट किया है और मैं आप लोगों को शॉर्ट में जो है बहुत ही जल्दी से आपको पूरी की पूरी इन्फॉर्मेशन मैं देने जा रहा हूँ जो एस एश मुफारे सर ने उस वीडियो में दी है। 2018 से लेकर के 2020 की जर्नी उसके अंदर शामिल है, शुरुआती दौर की। इसमें एश मुफारे सर ने कहा था कि मैं आपको शॉर्ट में ONPASSIVE की जर्नी के बारे में बताने जा रहा हूँ। 2018 में हमने इसकी शुरुआत की थी, उस समय हम कहाँ थे और आज कहाँ पर हैं। 2018 में हमने डिजिटल मार्केटिंग प्लेटफॉर्म बनाने का डिसीजन लिया था। इसको बनाने का सबसे बड़ा रीज़न यह था क्योंकि उस समय यह एक नया कॉन्सेप्ट चल रहा था कि हम सारे काम घर से ही करें और हमें पूरी आज़ादी हो काम करने की और अपनी लाइफ में जीने की। और इसके अलावा सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ यह थी कि हम घर बैठे सारी की सारी इनकम कमा सकें। ऐसे ने बताया कि हमें मैं हमेशा से ही टेक्नोलॉजी, साइंस और नई चीज़ों का हमेशा से शौकीन रहा हूँ। मैं हमेशा अपनी लाइफ में नई चीज़ों को इस्तेमाल करना चाहता हूँ। मैं जिस तरीके से मार्केट को देख रहा था उस तरीके से सॉल्यूशन मार्केट में नहीं मिल रहा था और मैं पूरी तरीके से अनसेटिस्फाई था। लोगों को बहुत सारे इशू फेस करने पड़ रहे थे, इन सारी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए कोई ऑप्शन नहीं मिल रहा था और इसके अलावा कुछ अनएथिकल काम भी हो रहे थे। मैं ऐसे कामों को जो है कभी भी सपोर्ट नहीं कर सकता। इस प्रकार की कंपनी का मैं कभी भी हिस्सा नहीं बन सकता। बहुत सारी ऐसी चीज़ें हमारे जीवन में बहुत ही अच्छी होती हैं, टाइम फ्रीडम, बहुत सारी चीज़ें हमारे जीवन में बहुत ही अच्छी होती हैं, जैसे कि टाइम फ्रीडम, मनी फ्रीडम, एक बेहतरीन लाइफ। ये सारी चीज़ें फीकी पड़ती जा रही थी, इसका महत्व कम होता जा रहा था। ऐसे ने बताया कि यदि अपने परिवार के बारे में सोचूं तो मैं सब कुछ यहाँ पर कर सकता हूँ, मेरे पास एक्सपीरियंस भी है, मेरे पास अच्छी एजुकेशन भी है, अपनी फैमिली को आगे बढ़ा करके मैं लेके जा सकता हूँ, लेकिन मैं सिर्फ इतना करके खुश नहीं रह सकता। अपने परिवार को पूरी तरीके से भुलाकर आगे बढ़ना यह मेरे सामने एक बहुत बड़ा चैलेंज था। यह मेरे लिए एक बहुत बड़ा सेक्रीफाइस था। यह एक बहुत बड़ी कीमत थी। मैं जिस डायरेक्शन में जा रहा था वहाँ पर बहुत ही ब्यूटीफुल चीज़ें मैं वहाँ पर देख रहा था। हमने एक बहुत ही beautiful neat and clean business बनाने के बारे में सोचा, जहाँ पर हम जैसा चाहते थे वैसा ही हो। एक बहुत ही आइडियल बिजनेस कंसेप्ट बनाने के लिए हमने डिसीजन लिया। हम यहाँ पर एक ऐसा बिजनेस करने जा रहे हैं जहाँ पर हम पूरी तरीके से कम्युनिटी को बचा सकते हैं। एक ऐसा बिजनेस मॉडल होगा जो पूरी तरीके से सस्टेनेबल होगा, एथिकल होगा और पूरी तरीके से लीगल होगा। एक बिजनेस को बनाने के लिए सबसे पहले प्रोडक्ट की ज़रूरत थी, इसलिए सबसे पहले मार्केट में चेक किया गया कि कौन-कौन से प्रोडक्ट की सबसे ज़्यादा ज़रूरत है। उन सभी प्रोडक्ट पर काम करना स्टार्ट किया गया और उसके साथ-साथ एक बिजनेस मॉडल भी तैयार किया गया। हमने पूरे स्लोगन के साथ इस काम को शुरू किया, डू और डाई, करो या मरो। यह एक ऐसा बिजनेस होगा जिसमें लाखों लोग पूरी तरीके से लाभान्वित होंगे, यानी कि प्रॉफिट में रहेंगे। जो इस बिजनेस से, जो इस प्रकार के बिजनेस मॉडल में अच्छी नॉलेज रखते थे, उनके साथ मिलकर इस काम को करने के लिए निकल पड़े। हमने सबसे पहले फाउंडिंग मेंबरशिप की पोजीशन को बनाया। यह एक प्री रजिस्ट्रेशन प्रक्रिया थी, यह किसी प्रकार का इन्वेस्टमेंट नहीं था। ONPASSIVE बिजनेस मॉडल अलग था, फाउंडिंग मेंबरशिप पोजीशन अलग थी। इस बिजनेस को शुरू करने में कितना समय लगेगा यह अनुमान लगाना मुश्किल था। फाउंडिंग मेंबरशिप की पोजीशन को लेने के लिए हमने एक कीमत को डिसाइड किया, 97 डॉलर। इसकी समय सीमा को उसी दिन से गिना जाएगा जब ONPASSIVE पूरी तरीके से लॉन्च हो जाएगा और इसकी समय अवधि 12 महीने होगी। यह पोजीशन एक वीआईपी की तरह काम करने वाली होगी। इस पोजीशन में बहुत सारी सुख सुविधाओं को और लाभ को शामिल किया गया है। यह एक विशेष पोजीशन होगी जिसमें कंपनी के माध्यम से समय-समय पर इंफॉर्मेशन उनको मिलती रहेगी। फाउंडिंग मेंबर को मिलने वाली इंफॉर्मेशन पब्लिकली कभी नहीं होगी। और सबसे बड़ी चीज़ यह इस कंपनी के बीटा टेस्टर भी होंगे। हम एक बड़ा बिजनेस मॉडल बनाने जा रहे हैं। अर्जेंटीना, संयुक्त राज्य America, Canada, Philippines, Egypt, Malaysia और भी बहुत सारे देश, इन सभी में हमने अपने नज़दीकी लोगों को देखा जो इस बिज़नेस के लिए उपयुक्त हो सकते थे। इंडिया में दो कंपनियां मिली। उन्होंने कहा था कि जिस दिन आपका व्यवसाय बड़ा हो जाएगा हम अपनी एक टीम आपको पूरी तरीके से समर्पित कर देंगे। भारत में वेस्ट बंगाल के कोलकाता शहर में एक कंपनी थी, उसमें से काफ़ी लोगों को वहाँ से निकाला जा रहा था। तभी ऐश सर ने उन लोगों को अपनी टीम में शामिल करने के लिए प्रस्ताव दिया। वहीं से अपनी कंपनी की शुरुआत हुई और गो फाउंडर का ऑप्शन खुल गया। 2018 में ही हमारे बहुत सारे फाउंडिंग मेंबर हो गए। तभी वहाँ एक और डिसीजन लिया गया।
फाउंडिंग मेंबर के माध्यम से ही लोगों को फाउंडिंग मेंबर बनाने का मौका दिया जाए। इस तरीके से आप समझ गए होंगे कि कंपनी की जो शुरुआत हुई वो किस तरीके से हुई। 2019 में हमने अपनी ऑफिस को चेंज करने का डिसीजन लिया और हम कोलकाता से बेंगलोर में शिफ्ट हो गए। बहुत सारी परेशानियों का सामना करते हुए आज हम पूरी तरीके से बेंगलोर में अपना खुद का ऑफिस बनाने में कामयाब हो गए। दूसरा ऑफिस हमारा ऑरलैंडो में है, जहां से मैं बात कर रहा हूं। सब कुछ इस दुनिया के अंदर ट्रांसफ़र रहे, सब कुछ ट्रांसपेरेंट रहे, इसलिए अमेरिका के अंदर भी हमने काम करना शुरू किया। धीरे धीरे करके हमारे और भी महान लीडर्स ने हमारे अपने तरीके से इसको प्रमोट करना शुरू कर दिया। इस प्रकार धीरे धीरे करके बहुत ही बेहतरीन लीडर्स इस कंपनी के अंदर आते चले गए। अब सबसे बड़ा चैलेंज हमारे सामने यह था कि हम एक काम को ऑटो इस काम को ऑटोमेशन पर ले जाना चाहते थे, जो कि काफ़ी ज़्यादा मुश्किल था। 2019 में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की शुरुआत हो रही थी। उस समय सबसे ज़्यादा ज़रूरत थी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और मशीन लर्निंग की नॉलेज, उसको अपने बिजनेस में शामिल करने की। उसके बाद आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और मशीन लर्निंग पर काम शुरू किया गया। यहाँ पर एक डिजिटल मार्केटिंग नहीं बल्कि टोटल डिजिटल मार्केटिंग सॉल्यूशन और इंटरनेट सॉल्यूशन पर काम शुरू किया गया। एक ऐसा सॉल्यूशन जो एक ही जगह सारा काम कर सके। 400 करोड़ की इंटरनेट की आबादी में से सैंतालीस सौ मिलियन लोग ऑनलाइन सॉल्यूशन का इस्तेमाल करते हैं। ONPASSIVE के सभी प्रोडक्ट ऐसे होंगे जिसके कम से कम दो रीज़न ऐसे होंगे जिसकी वजह से हर एक व्यक्ति ONPASSIVE के प्रोडक्ट को इस्तेमाल करेंगे। बहुत सारे लोगों को फीडबैक लेने के बाद पता चला कि ONPASSIVE का प्रोडक्ट लोग यूज़ करेंगे। यह हमारे लिए काफ़ी खुशी की बात थी। हमारे प्रोडक्ट हाई वैल्यू और अफोर्डेबल प्राइस के साथ होंगे और इसी कारणों की वजह से ONPASSIVE के प्रोडक्ट की मांग बढ़ सकती है। 2020 में कोरोना महामारी के कोरोना महामारी ने काम को बहुत ही ज़्यादा प्रभावित किया और एक साल तक काम नहीं किया गया, लेकिन आज हम वापस आ चुके हैं। आने वाले समय के अंदर हमारे प्रोडक्ट लोगों के टाइम को, पैसे को, लागत को, डिप्रेशन को और बहुत सारी परेशानियों को, प्रॉब्लम को हर प्रकार से बचाने में सफल होंगे। काम बढ़ने के बाद बेंगलुरु से बेंगलुरु से हमने हैदराबाद जाने का डिसीजन लिया, जो कि एक टेक्निकल हब है। कुछ हमारे प्रोडक्ट ऐसे हैं जो पूरी तरीके से डन हो चुके हैं, कुछ फाइनल स्टेज में पहुंच चुके हैं, कुछ रास्ते में हैं। यदि आपके पास कोई आइडिया, कोई सुझाव है तो आप उसे अपने पास ना रखें। यदि ONPASSIVE के अंदर यह काम आ सकता है तो हमारे साथ इसे ज़रूर शेयर करें, हम उसे कंसीडर करेंगे और आगे बढ़ाएंगे।
तो इस प्रकार से देखा आपने कि ONPASSIVE की शुरुआत हुई और आज हम एक बहुत ही मजबूत स्थिति में आ चुके हैं। इस वीडियो के अंदर जो एस मुफारे सर ने 30 मिनट की जो वीडियो यहाँ पर हम सब लोगों को ला करके दी है माटी डगामो सर के माध्यम से, इस वीडियो के अंदर 2018 से लेकर के 2020 की जो जर्नी थी उस जर्नी को हमारे एस मुफारे सर ने पूरी तरीके से यहाँ पर एक्सप्लेन किया, जो कि मैंने कुछ बहुत ही संक्षेप में मैंने आपको उसके बारे में बता दिया। सो I hope आपको अच्छी तरीके से पता चल गया होगा कि कितनी कठिनाइयों का सामना करते हुए ONPASSIVE आज यहाँ तक पहुँची है और इसलिए आज हम सब लोगों को गर्व होता है, अच्छा महसूस होता है और फ़ख्र महसूस होता है कि आज हम एक रियल कंपनी का पार्ट हैं और हमारी जो लाइफ है वो बहुत ही बेहतरीन यहाँ से होने जा रही है। हमारा फ्यूचर सामने नज़र आ रहा है। Thank you so much, have a nice day. We are so in it to win it. जीत हमेशा उसी की होगी जिसकी तैयारी अच्छी होगी।